Hello students, welcome to my YouTube channel. Students, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी Complementary angles और Supplimentary angles के बारे में। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होते हैं और Supplimentary angle क्या होते हैं। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल टू, उसकी डेफिनेशन होती है two angles are said to be complementary if the sum of their measure is 90 degree. क्या मतलब है कि हम उन दो एंगल्स को हम कॉम्प्लीमेंट्री angles बोलेंगे अगर उनको, उनका सम जो है वो 90 डिग्री का हो। ठीक है, दो एंगल्स का जो सम है उनका सम का मेजर जो होता है वो 90 डिग्री का हो, तो हम उसको बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। तो मैं आपको एक फिगर ड्रॉ करके बताती हूँ, आपको अच्छे से क्लैरिटी हो जाए। मैं एक एंगल बनाती हूँ, ठीक है, ये मैंने एक एंगल बनाया और एक और एंगल बनाया, मैंने दो एंगल बनाए। ठीक है, फ्री ऑफ हैंड बना रही हूँ, स्केल से बनाओ तो अच्छे से बनेगा। ठीक है, तो ये है एंगल ए, बी और सी, और ये है एल, एम और एन। ठीक है, तो ये हो गया। तो अब ये दो एंगल्स हैं, ठीक है, अगर मैं बोल दूं कि ये जो एंगल है वो 30 डिग्री का है और ये जो एंगल है वो 60 डिग्री का है, तो ये दो एंगल का जो सम लूँ मैं, ये एंगल 30 डिग्री प्लस ये 60 डिग्री, तो ये क्या हो गया, एंगल 90 डिग्री का हो गया। तो इसका मतलब क्या हो गया कि एंगल ए बी सी और and angle L M N complementary angle of each other. ठीक है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, angle A B C and angle L M N are complementary, are complementary, are complementary angles of each other. ठीक है, तो क्या हुआ कि जो एंगल ए बी सी है वो एल एम एन का कॉम्प्लीमेंट्री है और जो एंगल एल एम एन है वो एंगल ए बी सी का कॉम्प्लीमेंट्री है। तो हम इसको ऐसे बोल, बोल सकते हैं कि angle A B C is complementary angle of L M N, angle L M N and angle L M N is complementary angle of angle A B C. ठीक है, तो एक और आपको फिगर ड्रॉ करके एक और एग्जांपल से समझाती हूँ। जैसे मैं इस टाइप की अगर फिगर ड्रॉ करूँ, ठीक है, तो जैसे मैंने ये बनाई फिगर, ठीक है, तो ये हो गया आपका, मैंने एंगल नाम पी क्यू आर, और ये देखो ये एंगल 90 डिग्री का है, ठीक है। तो अगर इसमें बीच में ये मैंने आर्म बना दी, ठीक है, तो ये जो एंगल बने P Q O, angle P Q, P Q O and R Q O, angle R Q O are complementary, are complementary, complementary angles of each other, each other. कि जो एंगल पी क्यू ओ और आर क्यू ओ, ये जो दो एंगल हैं वो कॉम्प्लीमेंट्री हैं। क्यों? क्योंकि देखो ना, अब देखो ये पूरा एंगल 90 डिग्री का है, ठीक है, तो ये इन दोनों का सम क्या होएगा 90, ये राइट एंगल ट्रायंगल है ना। जब राइट एंगल ट्रायंगल जो में अगर दो एंगल बनते हैं तो वो उनका सम तो 90 डिग्री ऑब्वियसली होगा, ठीक है ना। तो देखो पी क्यू आर एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, अगर उसमें एक रे ओ क्यू बनती है तो इससे दो एंगल बन गए, पी क्यू ओ और ओ आर क्यू, या इसको बोल दो आर क्यू ओ, ठीक है। तो ये जो एंगल बने हैं, ये, ये जो है P, P Q O and R Q O are complementary angles of each other, ठीक है। और हम ये बोल सकते हैं कि angle P Q O plus angle R Q O equal to 90 degree, ठीक है। तो I hope आपको अच्छे से समझ लग गया कि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होते हैं, ठीक है। दो एंगल जिनका सम अगर उनको दोनों को ऐड कर दें तो वो 90 डिग्री के एंगल बन जाए तो वो होते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। जैसे ये 30 डिग्री और 60 डिग्री ऐड किया तो 90 डिग्री बन गया, तो ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है, ठीक है। ये जो पहले ही राइट एंगल था, इसके अगर दो एंगल ऐसे बने हैं तो राइट एंगल तो पहले ही 90 डिग्री का होता है, तो ये दो एंगल बनेंगे, दोनों को प्लस करेंगे तो वो भी 90 डिग्री आएगा, ठीक है। तो ये क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। तो अब हम देखते हैं नेक्स्ट Supplimentary angles। Supplimentary angles क्या होते हैं, दो एंगल जिनको, जिनके एंगल का सम जो है वो 180 डिग्री हो, ठीक है। दो एंगल लें और दोनों को अगर हम प्लस करें, उनका एंगल का जो, अ, सम जो है उसका मेजर करें तो वो 180 डिग्री बने, तो उसको हम क्या बोलते हैं, Supplimentary angles, ठीक है। इसको भी मैं आपको एग्जांपल से बताती हूँ कि Supplimentary angles जो होते हैं वो कैसे होते हैं। तो मैं एक फिगर ड्रॉ करती हूँ, ठीक है। तो देखिए जैसे मैंने ये एक एंगल बनाया, ठीक है, तो ये एक एंगल बनाती हूँ मैं, तो ये हो गया आपका पी क्यू आर, ठीक है। तो एक मैंने एंगल ये बना लिया, ये हो गया आपका 110 डिग्री का एंगल, ठीक है। और एक एंगल मैंने और बना लिया, ये हो गया सेवेंटी डिग्री का, ठीक है। इसका नाम मैं देती हूँ एल एम और एन, ठीक है। अब देखो ये 110 है, ये 70 डिग्री है, दोनों को प्लस करेंगे तो वो क्या होगा 180 डिग्री, इसलिए ये दोनों एंगल क्या हो गए, Supplimentary angles हो गए, ठीक है। तो हम क्या करके लिखेंगे, angle P Q R and angle L M N are supplementary angle of each other, ठीक है। ये दोनों क्या है, Supplimentary angles है, दोनों को प्लस करेंगे है ना, तो देखो one angle 110 degree plus 70 degree कितना हो गया, 180 डिग्री, ठीक है। दोनों का सम 180 डिग्री आ रहा है, यही डेफिनेशन है Supplimentary angles की। अगर दो एंगल का सम 180 डिग्री आ जाए तो वो क्या होता है, Supplimentary angles होते हैं, ठीक है। तो ऐसे दूसरे एक और फिगर भी ऐसे भी हो सकती है, जैसे मैं अगर ऐसे बनाऊं, हम्म, ऐसे भी मैं फिगर ड्रॉ करूं, ऐसे करके, ऐसे भी मैंने फिगर ड्रॉ की, ठीक है। तो ये आ गया, तो ये इसको बी नाम दे दूं, ये ओ हो गया, ये सी और ये ए, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखिए ये जो एंगल बन रहा है 180 डिग्री का बन रहा है, एंगल ए ओ बी और angle B O C, angle A O B, ध्यान से देखिए ए ओ बी एंगल, ठीक है, और ये वाला एंगल ए ओ बी, और अगर मैं एंगल बी ओ सी लूँ, एंगल बी ओ सी, ये वाला एंगल इधर से, ठीक है, तो ये क्या है 180 डिग्री बनता है दोनों का। देयरफॉर ये जो एंगल बने इसको हम क्या बोलते हैं, हेंस क्या बोलेंगे, hence angle A O B and angle A O B और angle C O B are supplementary, supplementary angles of each other, ठीक है। तो दोनों का सम इधर से देखिए तो 180 डिग्री बन रहा है, ठीक है। तो I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि Supplimentary angles क्या होते हैं और Complementary angles क्या होते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.